हेलो दोस्तों, madhya pradesh के number one channel for daily current affair के स्टडी यूनिवर्स में आपका स्वागत है। आज है 11 मई 2019 और यह हमारी एक सौ इक्यावनवीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको mpgk और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में किस बंगाली अभिनेता का निधन हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है मृणाल मुखर्जी। हाल ही में बंगाली अभिनेता मृणाल मुखर्जी का निधन हुआ है। दोस्तों, आपको बता दें इनका निधन 8 मई को कलकत्ता में 74 वर्ष की आयु में हुआ है। इन्होंने श्रीराम, पृथ्वीराज, ब्योमकेश जैसी फिल्मों में काम किया है और ये बंगाल के अभिनेता थे। तो इतना आपको इनके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व सीमा शुल्क संगठन की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है कोच्चि। हाल ही में विश्व सीमा शुल्क संगठन की बैठक का आयोजन कोच्चि में किया गया है। भारत एशिया प्रशांत क्षेत्र में विश्व सीमा शुल्क संगठन का वाइस चेयर है। भारत 2 साल तक इस पद पर रहेगा। इस बैठक की अध्यक्षता केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के चेयरमैन प्रणब कुमार दास द्वारा की गई है। दोस्तों, अब बात आई है विश्व सीमा शुल्क संगठन की, तो आपको इसके बारे में बता दें इसकी स्थापना 1952 में की गई थी और विश्व सीमा शुल्क संगठन का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। इस संगठन का उद्देश्य विश्व सीमा शुल्क संबंधी कार्यों में कुशलता लाना है। तो इतना आपको याद रखना है कि विश्व सीमा शुल्क संगठन की बैठक भारत के कोच्चि में आयोजित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा का कौन सा सप्ताह शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है पांचवा। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा का पांचवा सप्ताह शुरू हुआ है। दोस्तों, सड़क सुरक्षा के लक्ष्यों को मजबूत करने save lives and speak up अभियान भी शुरू किया गया है। इस सप्ताह 6 मई से 12 मई के बीच मनाया जाएगा। भारत सरकार ने रिकॉर्ड के अनुसार भारत में 1,50,000 लोगों की मौत सड़क दुर्घटना में हो जाती है।
दोस्तों, आपको बता दें, संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा का जो थीम था उसके बारे में इस वर्ष इसकी थीम थी सड़क सुरक्षा के लिए नेतृत्व। तो इतना आपको इस वैश्विक सड़क सुरक्षा सप्ताह के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फेक न्यूज रोकने किस देश में कानून पास हुआ है? यहाँ पर दोस्तों कानून है तो इसका सही ऑप्शन है सिंगापुर। हाल ही में सिंगापुर में फेक न्यूज रोकने के लिए कानून पास हुआ है। दोस्तों, इस कानून का उल्लंघन करने वाले को 10 साल की सजा और 3.77 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। इससे पहले दोस्तों मलेशिया भी ऐसा ही एक कानून लाया था। 2018 में मात्र 5 माह कानून चला, उसके बाद मलेशिया ने इसे खत्म कर दिया और अब फेक न्यूज रोकने के लिए सिंगापुर भी एक ऐसा ही कानून लाया है। दोस्तों, अब बात आई है सिंगापुर की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह सिंगापुर को दर्शाती है। सिंगापुर की राजधानी है सिंगापुर सिटी और प्रेसिडेंट है हलीमा याकूब। सिंगापुर के प्रधानमंत्री हैं ली हुसैन लोंग और करेंसी है सिंगापुर डॉलर। तो दोस्तों, इतना आपको सिंगापुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस एयरपोर्ट को देश का पहला कार्बन मैनेजमेंट सर्टिफाइड एयरपोर्ट बनाने की तैयारी शुरू हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट। इस एयरपोर्ट को देश का पहला कार्बन मैनेजमेंट सर्टिफाइड एयरपोर्ट बनाने की तैयारी शुरू हुई है। दोस्तों, पर्यावरण संरक्षण के लिहाज से यह तैयारी शुरू हुई है। एसीआई यानी एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल इसके लिए सर्टिफिकेट प्रदान करेगी। दोस्तों, आपको बता दें, इंदौर, इंदौर एयरपोर्ट को 2018 में 3 कैटेगरी में पुरस्कार भी हासिल किए गए थे एसीआई के द्वारा। आपको बता दें, इस एयरपोर्ट के मुख्य जो कार्बन मैनेजमेंट सर्टिफाइड एयरपोर्ट बनाने में जो मुख्य बदलाव किए जाएंगे उनके बारे में, तो 900 किलोवाट का एक सोलर प्लांट भी इसमें लगाया जाएगा। प्लास्टिक फ्री रहेगा यह एयरपोर्ट। प्लास्टिक बैग की जगह गलने वाली बैगों का उपयोग करेगा। दोस्तों, काउंटर के बचे खाने को ऐप के जरिए गरीबों में बंटवाया जाएगा। तो ये जो देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट इंदौर का एयरपोर्ट है, इसे देश का पहला कार्बन मैनेजमेंट सर्टिफाइड एयरपोर्ट बनाया जाएगा। तो इतना आपको इस एयरपोर्ट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष भारत एक गणराज्य बना था? तो इसका सही ऑप्शन है 1950। 1950 में भारत एक गणराज्य बना था। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको बता दें, ये एमपी पुलिस और एमपी एसआई में आया हुआ क्वेश्चन है। कुछ लोग जब भारत स्वतंत्र हुआ था उसके बारे में भी जानते हैं कि भारत गणराज्य बना था 1947 में। कुछ लोगों का आंसर ये रहता है, लेकिन ये पूर्णतः गलत है। दोस्तों, भारत एक गणराज्य बना था 1950 में संविधान के लागू होने के बाद। तो इतना आपको इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व थैलीसीमिया दिवस मनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है 8 मई। हाल ही में 8 मई को विश्व थैलीसीमिया दिवस मनाया गया है। दोस्तों, अब ये थैलीसीमिया क्या होता है आपको इसके बारे में जानकारी दे दें। थैलीसीमिया एक अनुवांशिक रोग है, रक्त संबंधी बीमारी या ये बहुत बड़ा रोग है। इस रोग के कारण हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है और रक्त कोशिकाओं में इसकी बहुत ज्यादा कमी हो जाती है। दोस्तों, यह रोग तभी हो सकता है जब पीड़ित के माता या पिता किसी में यह बीमारी पाई जाती हो या जातीय बीमारी हो, तो उन्हीं में यह थैलीसीमिया बीमारी होती है और इसी के लिए यह विश्व थैलीसीमिया दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 8 मई को। दोस्तों, इस वर्ष 2019 में इसकी थीम थी थैलीसीमिया के लिए गुणवत्ता युक्त स्वास्थ्य सुविधा की सार्वभौमिक पहुंच। एक बार फिर आपको बता दें, 2019 में विश्व थैलीसीमिया दिवस की थीम थी थैलीसीमिया के लिए गुणवत्ता युक्त स्वास्थ्य सुविधा की सार्वभौमिक पहुंच। ये थीम थी 2019 में। तो इतना आपको विश्व थैलीसीमिया दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh के नौरादेही अभ्यारण्य में किस देश से चीते लाए जाएंगे? तो इसका सही ऑप्शन है केन्या और नौरोबी। इन दोनों देशों से नौरादेही अभ्यारण्य के लिए चीते लाए जाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें, नौरादेही अभ्यारण्य Madhya Pradesh के सागर जिले में स्थित है और यह अभ्यारण्य Madhya Pradesh का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। दोस्तों, इस अभ्यारण्य का आवरण अफ्रीका के चीतों को अनुकूल है, तो इसलिए ये चीते Madhya Pradesh के नौरादेही अभ्यारण्य में लाए जाएंगे। पहले चरण में कुल छह चीतों को लाया जाएगा। तो आपको याद रखना है, नौरादेही अभ्यारण्य में केन्या और नौरोबी से चीते लाए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन।
हाल ही में Madhya Pradesh के किस बहादुर छात्र को राष्ट्रपति जी द्वारा जीवन रक्षक पदक दिया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है समर्पण मालवीय। हाल ही में समर्पण मालवीय को राष्ट्रपति जी द्वारा जीवन रक्षक पदक दिया जाएगा। आपको बता दें, समर्पण मालवीय इन्होंने सांप पकड़कर 35 लोगों की जान बचाई थी। ये Madhya Pradesh के रतलाम के रहने वाले हैं और अभी इनकी आयु मात्र 12 वर्ष यानी 12 इयर्स है। इन्हें यह अवार्ड 2018 में दिया जाना था, पर कुछ कारणों की वजह से नहीं दिया जा सका है और अब राष्ट्रपति भवन में यह जीवन रक्षक पदक इन्हें दिया जाएगा। तो आपको इनके बारे में इतना जरूर याद रखना है। इनका नाम है समर्पण मालवीय। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में टाइम मैगजीन के कवर पेज पर किसका फोटो लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। हाल ही में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को टाइम मैगजीन ने अपने कवर पेज पर जगह दी है। चित्र में आप देख पा रहे होंगे ये है टाइम मैगजीन और उसकी ये जो खास बात है इसके बारे में हम बात करते हैं। यहाँ पर लिखा है इंडियाज डिवाइडर इन चीफ, इसका मतलब होता है भारत के प्रमुख विभाजनकर्ता। तो इस टाइम मैगजीन ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भारत के प्रमुख विभाजनकर्ता के बारे में दर्शाया है। दोस्तों, इन्हें मुस्लिम विरोधी भी इस मैगजीन के द्वारा बताया गया है। तो ये बहुत बड़ी बात है हमारे देश के प्रधानमंत्री के लिए। दोस्तों, अब बात आई है टाइम मैगजीन की, तो आपको इसके बारे में बता दें, टाइम मैगजीन का प्रथम संस्करण 1923 में रिलीज हुआ था। टाइम मैगजीन का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और टाइम मैगजीन के चीफ हैं एडवर्ड फेलसेंथल। तो दोस्तों, इतना आपको टाइम मैगजीन के बारे में याद रखना है और इसमें हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी को भारत के प्रमुख विभाजनकारी के नाम से बताया गया है, तो इतना जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh के वर्तमान राज्य योजना आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो इसका सही ऑप्शन है कमलनाथ। हाल ही में Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री कमलनाथ जी राज्य योजना आयोग के अध्यक्ष हैं। इतना आपको इनके बारे में जरूर याद रखना है। Madhya Pradesh के किस शहर को सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है मांडू। मांडू को सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, मांडू के कुछ और जो दर्शनीय स्थल है उनके बारे में आपको बता दें तो जहाज महल, हिंडोला महल, ये सभी दर्शनीय स्थल हैं। इसके अलावा होशंग शाह की मस्जिद, जामी मस्जिद, नहर झरोखा, बाज बहादुर महल, रानी रूपमती महल, नीलकंठ महल, ये सभी आकर्षक और दार्शनिक स्थल हैं मांडू में। तो इतना आपको मांडू के बारे में याद रखना है। इसे सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो लास्ट डे जो क्वेश्चन पूछा था उसका सही ऑप्शन था इंदौर संभाग ने। इंदौर संभाग ने वह ट्रॉफी जीती थी। अब आज का क्वेश्चन है, वर्तमान में madhya pradesh के राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें। दोस्तों, आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों, हम आपको बता दें, एक आप हमें प्रॉमिस करें कि आप साल में एक बार एक पेड़ जरूर लगाएंगे, जो हमारे पर्यावरण के लिए बहुत जरूरी है। ये मुहिम आज से आप अपने दोस्तों के साथ छेड़ें कि साल में सिर्फ एक पेड़ कहीं भी जगह लगाना है और उसकी देखरेख करना है। तो ये मुहिम आप जरूर अपने दोस्तों, परिवार, फैमिली, रिश्तेदार सभी के साथ शेयर करें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर madhya pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।